रादे कृष्णा फ्रेंड्स और आप सभी का में चैनल पे बहुत बहुत स्वागत थे तो अभी घर का सारा काम हो गया है खाना बना रही हूं में और खाने में बना रही हूं कुंदरु की सबजी और रोटी और कुछ भी नहीं है इससे ज़्यादा वैसे सबजी मेरी बन प्लीज अगर आप चैनल पे नए है फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा वीडियो को लाइक और शेर कीजेगा तो बरतन थोड़े बुद पड़े हुए हैं ने साफ करना है मुझे तो सब खाना पीना होगा उसके बाद ही बनाओ मतलब बरतन साफ करूंग तो मैं मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर बाद और बनने रहिएगा आप तो अभी सोनु आया है कोचिंग से क्यूंकि वो काफी दे से गया हुआ था तो वो आया है उसी का इंतिजार कर रहा था ब्रुनो तो अभी उसे ना इदम से अंदर नहीं आने देगा बहुत परिशान करता है जब कोई घर पे मतलब घह से पाहर जाता है ना कोई और फिर आता है तो फिर काफी परिशान करता है ब्रुनो तो ये देख लिए जाते से ही मतलब तब ही सोनु आया है तब सोनु को भी खाना निकाल के दूँगी तो रोटी तो मुझे बनानी है उसके लिए भी हम मेने और पियू ने खाना खाया था तो बस मैं अभी सोनू के लिए रोटी बना देती हूँ उसे भी खाना निकाल देती हूँ क्योंकि मतलब काफी टाइम हो गया था उसको दो-तिन घंटे हो गए और खाने का भी टाइम तो खिर होई गया था तो फिर इसलिए मैं उसे खाना निकाल देती हूँ और मेरी यह देख लिए उसी के लिए रोटी बना रही हूँ और अभी पीऊ के पापा तो घर पे नहीं है काम अभी उनका चल रहा है और तबिद भी उनकी खराब है लेकिन क्या करे काम तो खिर करना ही पड़ता है तो जब वो आएंगे तो फिर उन्हें रोटी बना दूँगी तो बस अभी यहाँ पर रोटी बन गई है तो इतना कीचिन में साफ कर देती हूँ और यहाँ पर मैंने सोनू के लिए खाना निकाल लिया है और अभी देख लीज़े सोनू भी आया है ना तो आते से ही लेप्टॉप पे बेट गया है तब थोड़ा वीडियो अगेरा देखेगा अब बोल भी नहीं सकते हैं क्योंकि बच्चे पढ़के आते हैं तो फिर उन्हें फिर थोड़ा भुट तो अपने हिसाब से चलना ही पड़ा तो फ्रेंड्स कई दिनों से मेरा व्लॉग नहीं आ रहा था आपको पता ही है क्योंकि जब मेरी तबेट ठीक नहीं होती ना जब भी मैं फिर व्लॉग बिना मतलब ब्लॉगिंग करी नहीं पाती हूँ क्योंकि घर में भी काम होते हैं बच्चों को भी देखना है और बिल्कुल हिम्मत नहीं होती है और अभी तो देखिए परवाचोद भी आने वाला है मेरी कुछ भी तयारी नहीं हुई है कुछ भी एक भी चीज मैंने नहीं खरीदी है कुछ भी नहीं हो पाया है क्योंकि बिल्कुल टाइम ही नहीं है और घर की साफ सफाई भी करनी है कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि अभी तब्यत इत्ती अच्छे से ठीक भी नहीं हुई है विकनेस काफी है तो देखती हूँ कैसे क्या करूंगी लेकिन बिल्कुल अभी तो हिम्मत नहीं है जैसे तेसे अभी बस व्लॉगिंग तो बस आप लोग पहले जैसे सपोर्ट कर रहे थे वैसे ही करते रही है मेरे कई फ्रेंड्स तो वीडियो पर अभी आना ही बन कर दिया है केर उनकी भी कोई मतलब वह बात नहीं है कि नहीं आ रहे क्योंकि में ही व्लॉग डाल नहीं रही थी तो फिर कहां से आएंगे तो जित्ते भी मेरे पुराने फ्रेंड्स सब आना स्टार्ट कर दीजियों जो भी है बस यहीं है और इस से जब्रोल तो अभी मतलब मुझा सब्साइब मतलब अच्छे से पुरी तरीके से ठीक नहीं हुए अभी पीउओ के पापा के भी जा avi थीक होई तो जहीं हो गए पिर टीक होते तहीं कोई बच्चे की होगस तक ही हमारे हें यहीं हो रहा है कि बाद कोई को तब यहीं होग स्0 1 वय हिए सब सब्लीप qualquer मेरा काम से नहीं होग रहे लेhoeिट एक इस बाहे हो ना किसी चीज़ की तैयारी हो पा रही है रही है है जैसे इस से बस यह कि उठके खाना पिना बना लेते हैं और वीडियो पर आया कीजिए सपोर्ट कीजिए मैं भी आपको करूंगी बस यह कि मैं आप लोगों के वीडियो पर भी नहीं आ पाती हूं क्योंकि वह यह कि अभी मेरा ना तब है ठीक जब होगा ना अच्छे से तब ही मैं सब पहले जैसा कर पाऊंगी बिल्कुल भी मैं वीडियो नहीं डाल पाती हूं बस अपने शौट जो होते हैं वही मैं शौट वीडियो डाल पा रही हूं और भी वह भी पहले के शौट पड़े हुए हैं बने हुए जो मैं आप मतलब डाल देती हूं कुछ भी मैं काम नहीं कर नहीं बन रहे हैं ना इस्टा पे बना पारा ही हूं कुछ भी नहीं दल पार हुँ मेरी सब घडबड हो रहा है तो पर जैसे ही मेरी तबने दरना फस्सक्लास होगी ना प्लग भी है सब ठीक होगा ना तो फिर में आप फिर मेरे मतलब व्लॉग लगातार आते रहेंगे और भी घर भी चेंज करना था लेकिन वह भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि टाइम ही नहीं है इदर ढूनने के लिए बिल्कुल तो देखते हैं कैसा क्या होता है अब जो भी होगा मेरे लाइक करना भूल जाते हो अगर अच्छा नहीं लगता है तो पिर से पता चलेगा मुझे क्या आपको मेरा व्लॉग अच्छा नहीं लग रहा तो लाइक करो गे तो पता भी करोंगों क्यूंकि अब सब हम लोग बीमार पड़े हूए बिल्कुल भी घर में न अभी में ठीक थोड़ी हुई तो पीउ के पापा हो गए आपको बताया यह तो बस ऐसे सपोर्ट करते रहें जित्ता बने उत्ता सपोर्ट करते रहें में भी करती रहूंगी तो यहाँ पर ब्रुनो को बान दिया गया है क्योंकि ब्रुनो बहुत भूख रहा था क्यों ब्रुनो एना सोजाओ तो मैं यही पर अपना व्लॉग एंड करूंगी और अगले व्लॉग में हम मिलते हैं जब तक के लिए टाटा बाई बाई फ्रेंड्स